हेलो दोस्तों कैसे हैं आप सब बहुत बहुत स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चानल एस मॉम्स में जहां हम आपको देते हैं महिलाओं और बच्चों से जड़ी हुई दीर सारी ज़रूरी जानकारियां दोस्तों कोई ऐसा बच्चा नहीं है जिसके कभी पेट में दर्द ना होता हो बले कभी कभी पर होता ही है फिर चाहे वो न्यूबॉन हो या दस साल का बड़ा बच्चा बड़े बच्चे तो बता देते हैं कि दर्द क्यूं है लेकिन छोटे बच्चे तो बता भी नहीं पात तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि बच्चों को किन कारणों से पेट में दर्द होता है तो बने रहे हमारे साथ इस वीडियो में और वीडियो से अगर मदद मिले तो इस वीडियो को लाइक करना पिल्कुल मत भूलिएगा तचलिय शुरू करते हैं हमारा आज का टॉपिक बच्चे के पेट में दर्थ के कारण और उसके उपाए पहला है ग्यास और आसिडिटी बच्चे छोटे हो या बड़े ग्यास और आसिडिटी सभी को हो जाती है जिससे उनका पेट टाइट होने लगता है और वो खाना नहीं खाते और खालें तो वामिट कर देते हैं बच्चों में ग्यास की समस्या के उपचार पर हमने वीडियो भी किया है वीडियो में दिये गए ग्यास और आसिडिटी के उपचार को अगर आँ फॉलो करते हैं तो बच्चे को काफी राहत मिलेगी दूसरा है constipation, अगर बच्चा ठीक से fresh नहीं हो पाएगा तो body waste बाहर नहीं आएगा जो पेट में bacteria's पैदा करने लगता है और दर्ध होने लगता है एक साल से उपर के बच्चे को अगर constipation के शिकायत है तो इस पे हमने कुछ समय पहले एक वीडियो किया है आप वो देख सकते हैं उससे भी आपको काफी help मिलेगी तीसरा है intestinal worms यानी पेट में कीडे ये छोटे बच्चों के साथ अकसर हो जाता है और इसकी वज़ा से भी पेट दर्ध होता है क्योंकि पेट में कीडे जखम बना देते हैं और दर्ध बढ़ता रहता है intestinal worms के लिए आपको बच्चे को क्या उपचार देने हैं इस पर भी हम आपसे चानल पर वीडियो शेर कर चुके हैं उससे आपको काफी help मिलेगी दोस्तो हम सारे उपचार एक ही वीडियो में cover नहीं कर पाएंगे इसलिए हमने छोटे छोटे आपके लिए वीडियो बना रखे हैं तो जब भी आपको ये सारी चीज़े देखनी है आप वो वीडियो सर्च करके उसके उपचार देख सकते हैं और उससे आपको बहुत ज़ इंफेक्शन ये इंफेक्शन ज्यादा तर लड़कियों में देखा जाता है चाहे वो छोटी हो या बड़ी जिससे पेट के नीचे हिस्से में दर्ध होता है इसके काफी सारे कारण होते हैं अगर आप जानना चाहते हैं तो मुझे कॉमेंट करके बताईए तो मैं अलग से इस पे भी एक वीडियो शेयर करूँगी पाच्वा कारण है बैक्टिरियल इंफेक्शन ये इंफेक्शन बच्चों में बहुत ही आम है खास तोर पर उन बच्चों में जो बस चलना सीख रहे होते हैं क्योंकि वो कुछ भी उठा कर मूं में डाल लेते हैं गंदा पानी प खिलाते हैं बाहर के खाने में आपको नहीं पता कि किस ओईल से वो बना रहे हैं या किस बरतन में वो खाना बना रहे हैं वो हाईजिनिक है या नहीं है या फ्रेश है या नहीं है जिससे कभी-कभी बच्चों को फूट पॉइसनिंग हो जाती है जिससे बच्चों का पेट जो भी ना दें जो उसको vomit हो या फिर अगर वो बिमार है और उसे उल्टिया हो रही है तो आप डॉक्टर से तुरंद कंसल्ट कर लीजे आठवा है appendix आप जानते ही होंगे कि हमारे शरीर में vestigial organ होता है और उसे हम appendix कहते हैं वो अगर बढ़ जाए तो उसका दर्द बहुत खतरनाक होता है अगर बच्चा बार बार पेट के नीचे right side दर्द के शिकायत कर रहा है तो यह appendix हो सकता है और इसमें fever, vomiting भी हो सकती है तो अगर ऐसे लक्षन आपको बच्चे में दिख रहे हैं तो आप तुरन डॉक्टर से concert कर लीजिए तो यह 8 main कारण होते हैं बच्चों के पेट में दर्द होने के जिनके लक्षनों को आप समझ के पहचान सकते हैं कि अगर आपके बच्चे को पेट में दर्द है तो उसक ठीक कर सकते हैं कभी कभी हमें सिम्टम समझ नहीं आते क्योंकि बच्चा छोटा होता है बोल नहीं सकता तो ऐसे में कोई भी अंदाजा लगा कर उससे उपचार देने से बैतर है आप उसे डॉक्टर को दिखाई है क्योंकि वह बहतर समझ पाएंगे साथ ही बच्चों को infection जल्दी हो जाता है तो हाईजीन का बहुत जादा ध्यान रखिए तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही अगर आपको हमारे इस वीडियो से थोड़ी भी मदद मिली हो तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजेगा साथ ही अगर आपके हमसे कोई सवाल है तो वो आप हमसे कॉ